The NB Show Clips में स्वागत है आपका, बस देखते रहो और सीखते रहो देखो एक ordinary customer जिसके पास finance की इतनी knowledge नहीं है वो एक FD को कैसे select करते हैं, I am basically sure वो यही दिखेंगे कि सबसे ज्यादा returns कहां से मिल रहे हैं सबसे ज्यादा अच्छा track record कहां का है, any other factor? मुझे लगता है कि सबसे important चीज़े जो हुई है, और Yes Bank का जो फियास को हुआ था कुछ साल पहले क्या हुआ था? Yes Bank के जो भी issues आये थे, कि जहां पर moratorium लग गया था, लोग अपना पैसान निकाल पा रहे थे then government came in, SBI Bank came in and took Yes Bank out of that वहां पर एक चीज़ बहुत important change हुए है कि हर FD पे RBI पांच लाग तक का insurance देती है, जो पहले नहीं था मतलब आप अगर किसी भी bank में FD करते हो, उस bank में जब पांच लाग तक का पैसा is insured by the government of India, by RBI इसका मतलब यह है कि अगर उस bank के साथ कभी भी कुछ भी हो जाए, वो पांच लाग आपके 100% safe है, वो आपको मिलेंगे मैं एक example बताता हूँ, यह आज से तीन महने पहले की बात है, और अंगाबाद में एक bank doobie, जो मैं बच्चपन से जिस, जो मैंने देखी है and all of that, right, and my parents का सारा पैसा वहाँ पर है, but because of the RBI insurance, और उनने जो ऐसे इसे डिवाइड कर रखा था, most of that money they will get back, right, so RBI insurance एक बहुत important चीज है समझने के लिए लोगों को, जो आज अपने bank में, यह चोटे मोटे bank में, कियार में इस branch manager को जानता हूँ, यह इन लोगों तक का पैसा रख रहा है, वो काफी risky है, because अगर कभी कुछ bank के साथ कुछ हो जाए, आपको सिफ 5 लाग मिलेंगे, right, so इसलिए diversification along with the highest interest rate, एक सबसे important चीज है, मतलब 50 लाग FD में नहीं डालने चाहिए, 50 लाग FD में डालने चाहिए, बट एक bank में नहीं डालने चाहिए, divide कर दो, अलग-अलग FD में, FD में return rate roughly same होती है, बहुत vary करता है, कुछ banks 6% देते हैं, कुछ banks 9% देते हैं, right, so यह काफी variation आपको मिलेगा, अब सबसे important सवाल है कि वो जो 9% वाले bank है, अगर मेरा मानना यह है, कि अगर 5 लाग तक का insurance RBI हर bank में देता है, तो bank का नाम X हो, या bank का नाम Y हो, इसे फरक नहीं पड़ता, highest interest rate जो दे रहा है, वो bank सबसे अच्छा है, 5 लाग तक का FD करने के लिए, right, अब वो जो highest interest rate दे रहा है bank, वो धूनने का task is 2-3 हफ़ते का काम, right, वो हम simplify कर रहे हैं कि हम बोल रहे हैं कि हमारे app पर आपको 200 bank के rates मिलेंगे, आप तुरंत आओ, highest interest rate देख लो, हमारे पास 9.1 तक के FDs है, जो rate 9.1% दे रहा है, और आप 3 मिनित में book कर सकते हैं, लोग 6% वाले options को क्यों चुनते हैं trust की बात है, कि लोगों को लगता है कि मेरे पास ब्रांच है, तो बहले 6% मैं यहां कर लूँगा, या फिर ये नाम मैंने बहुत बार सुना हुआ है, तो मैं यहां कर दूँगा, जजबात हो का खेल है, हाँ, तो वो मुझे लगता है कि साइकलोजिकल आ गया है, मैंने home loan ल सही service देंगे, whatever, अलग-अलग reasons है, अलग-अलग experiences है लोगों के, मुझे लगता है कि वो चीज थोड़ी-थोड़ी change हो रही है, अभी, हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो आते हैं आज हमारे platform से, और छोटे-छोटे cities से आते हैं, उनको यह पता होता है कि यार 5 लग तक का insurance है, वो smart है कि जहां पर एक bank में उन्होंने 25 लाग डाल रखे हैं, उन्होंने उस bank में सिफ 5 लाग रखा और बाकी के जो 20 लाग रुपे वो अलग-अलग 4 बैंक में डाले हैं, जहां पर आपके returns भी बढ़े हैं, because आप 6 परसंट के जगह पे अभी 9 परसंट कमा रहे और पैसा safe है, so मुझे लग रहा है कि ये सारी चीजे जो पहले नहीं possible थी, वो आज इंडिया stack के वज़े से, आज government के support के वज़े से बहुत possible है, right, RBI का ये 5 लाग रुपे का insurance करना is a very big move, मतलब हम basically एक छोटे भाई, छोटे बहन के perspective से घ्यान बाट रहे हैं, मुझे इस स इस वाला जो पैसा है, families के पास, वो सबसे hard earned money होता है, लोग बहुत emotional होता है FD पैसों के लिए, so मुझे लगता है कि यहाँ पर जब आप decision लेते हो, तब थोड़ा देख परक के decision लेना अचाहिए, जहाँ पर मुझे लगता है कि हमारा stable money app helps a lot, right, so बहुत वही चीज़ है, पता है, जब मैं 24-25 साल का था, जब मुझे actually personal finance के बार मैं बहुत कम पता था, तब मैं हस्ता था FD पे, शायद age के साथ पता चला है मुझे, उसका महत्वा, लोगी mentality ऐसे क्यों है, एक तो important यह था कि 4-5 साल पहले rates काफी कम थे, और अगर आप taxation निकाल लो उसमें से 30% या 20 जो भी 10% tax लगता है, उसके बाद बहुत बार आपकी FDs inflation को बीटनी कर पाती है, inflation को बीटनी कर पाती है, इसका मतलब यह था कि आपने अगर 100 रुपे रखा है, inflation अगर 5% है, तो ideally आपका पैसा अगले साल 105 के उपर जतना बनेगा, उतना आपका real income है, बड़ वो पैसा बन तो बस वही था कि यार मेरे 2 km के vicinity पे कौन सी ब्रांचे में वहाँ जाके FD करूँ, आज लोगों के पास access है कि वो इंडिया के किसी भी bank में FD घर बैठे कर सकता है, तो मुझे लगता है कि ये एक change आया है, जो पहले नहीं था, दूसरा बहुत बीच में, I think लोगों ने YouTube और अलग अलग जगहों पर बोला है कि FD अच्छी नहीं है, right, but FD has passed that time of test, कि यार हमेशा FD is that safer asset that you should always rely on, I think with this vision, we are thinking कि यार ये product जो इंडिया का सबसे favorite asset class है, इसको change करना है, ये age के साथ पता चलता है कि safe assets बहुत जरूरी होती है life में, जब young होते हो, you don't look at life that way, right, coming back to the start of the podcast, वो ही risk है तो इशक है वाली mentality, at some point वो shed off करनी पड़ती है, और मैं खुद उससे गया हूँ, to be very honest, आज जो बोल रहा हूँ, मेरा खुद का personal experience है कि मैं सोचता है, mom, dad को कि आप FD means में क्यों रख रहे हो पैसा, now today I realize, अगर आपको ये clip अच्छा लगा, ऐसे ही 1000 clips upload किये ग करता है करता है, आपको अटा T